हेलो डियर स्टूडेंट, मैं पवन भमोरिया उड़ान डिजिटल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूँ। आज हम केमिस्ट्री का चैप्टर थ्री रासायनिक बलगतिकी केमिकल काइनेटिक्स के ऑब्जेक्टिव देखेंगे, इंपॉर्टेंट्स ऑब्जेक्टिव। और स्टार्ट करते हैं हम, फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क्वेश्चन है, किसी अभिक्रिया की दर अभिकारक स्पीसीज के सांद्रण पर निर्भर नहीं है तो उस अभिक्रिया की कोटि क्या होगा? If the rate of a reaction does not depend on the concentration of the reactant species then the order of the reaction is what? Rate जो है वो कंसंट्रेशन जो है उस कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं कर रहा है, तो ये कौन से ऑर्डर होगा? तो अगर हम देखें तो कंसंट्रेशन कंसंट्रेशन <clears throat> या सांद्रता की घात जीरो आएगा, तो ये जो हमारा आंसर होगा वो होगा जीरो ऑर्डर रिएक्शन। ये जीरो ऑर्डर रिएक्शन होगी हमारी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम, क्वेश्चन नंबर टू। किसी रेडियोधर्मी तत्व का अर्धायुकाल 140 दिन है, प्रारंभ में एक ग्राम तत्व लेने पर 560 दिन के बाद कितने ग्राम बचेगा? The half life of a radioactive element is 140 day. Initially taking a 1 gram of the element will have fill in the blanks, the blanks gram after 560। तो 560 डे के बाद ये कितना सब्सटेंट रिमेनिंग होगा? हाफ लाइफ का कंसेप्ट ये है कि अगर हमारे पास कोई सब्सटेंट है और वो सब्सटेंट कितना है, वन ग्राम है, तो वन ग्राम जो सब्सटेंट होता है वो टी हाफ के बाद वन बाय हाफ हो जाएगा, वन बाय टू हो जाएगा, तो वन बाय टू हो जाएगा। तो फर्स्ट टी हाफ की बात करते हैं, वन फोर्टी डे के बाद ये कितना होगा, one by two gram. Again one forty day के बाद कितना होगा, इस वन बाय टू का हाफ तो one by four. Again one forty day के बाद कितना होगा, वन बाय फोर का वन बाय एट हो जाएगा, मतलब वन बाय फोर का हाफ हो जाएगा। और नेक्स्ट वन फोर्टी डे में ये वन बाय एट का हाफ हो जाएगा और ये टोटल हो जाएगा वन बाय सिक्सटीन। तो अगर हम ये डे काउंट करें one forty, one forty, one forty and one forty, तो हमको टोटल डे मिल जाएंगे फाइव सिक्सटी। तो आफ्टर फाइव सिक्सटी, पाँच सौ साठ दिनों के बाद ये जो हमारा सब्सटेंट है ये कितना रिमेनिंग होगा, कितना बचेगा, एक बटे सोलह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीव्र अभिक्रियाएं कितने सेकंड से भी कम समय में पूर्ण हो जाती है? तो ये एक पीको सेकंड, पीको मतलब दस की घात माइनस बारह सेकंड से भी कम समय में कंप्लीट हो जाती है। Rapid reaction are the completed in less than dash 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 second, ten to the power minus ten second के बाद कंप्लीट हो जाती है, उससे कम टाइम में कंप्लीट हो जाएगी। प्रति कोटि की अभिक्रिया के दर स्थिरांक की इकाई क्या होगी? The unit of the Rate constant for third order reaction. तो थर्ड ऑर्डर रिएक्शन के लिए अगर हम यूनिट की बात करें तो mole per litre to the power one minus N और साथ में आएगा सेकंड इनवर्स। एक शॉर्ट फार्मूला है जिसके थ्रू हम इजीली किसी भी ऑर्डर की रिएक्शन के रेट कांस्टेंट की यूनिट फाइंड कर सकते हैं, किसी भी कोटि के दर स्थिरांक की इकाई ज्ञात कर सकते हैं। जहाँ एन क्या है, एन है कोटि, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। अब यहाँ पर एन की प्लेस पर हम क्या पुट कर देंगे, थ्री पुट कर देंगे, तो वन माइनस थ्री कितना हो जाएगा, माइनस टू, मतलब हमारी यूनिट हो जाएगी mole minus two litre to the power minus two और सेकंड इनवर्स। अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो mole to the power minus two litre square और second to the power minus one, ये हो जाएगी unit of third order rate constant. Next question, question number fifth है, अभिकारकों की न्यूनतम तथा उच्चतम ऊर्जा अवस्था का अंतर क्या कहलाता है? तो the difference between the lowest and the highest energy state of the reaction is what? तो हमने दो टाइप की एनर्जी पढ़ी है, एक थ्रेशोल्ड एनर्जी और एक एक्टिवेशन एनर्जी। तो ये जो डिफरेंस है, इस डिफरेंस को हम क्या बोलते हैं, एक्टिवेशन एनर्जी। इसे कहा जाता है सक्रियण ऊर्जा। तो अधिकतम और न्यूनतम ऊर्जा का जो अंतर होता है उसे सक्रियण ऊर्जा कहा जाता है। वे अभिक्रियाएं जो विकिरण के अवशोषण से संपन्न होती है क्या कहलाती है? तो अगर आपको याद हो तो इनको कहा जाता है प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाएं। प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाएं। Those reaction which take place due to absorption of the radiation are called are called <clears throat> photosynthesis या photochemical reaction. Photochemical reaction एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। द रिएक्शन जो रेडिएशन के एब्जॉर्प्शन से कंप्लीट होती है उनको हम क्या बोलते हैं, photochemical reaction. Next seven number का क्वेश्चन है, अभिक्रिया में भाग लेने वाले कुल अणुओं की संख्या को हम क्या बोलते हैं? तो इसको the total number of molecules taking part in the reaction are called, तो इसको हम बोलेंगे आणविकता या मॉलिक्यूलरिटी। तो आणविकता या मॉलिक्यूलरिटी इसका आंसर होगा, आणविकता या मॉलिक्यूलरिटी। याद रखेंगे मॉलिक्यूलरिटी या आणविकता इसका आंसर है। किसी अभिक्रिया की क्रियाविधि में मंद गति से चलने वाला पद क्या कहलाता है? The slow moving step in the mechanism of a reaction is called. ये जो है पद जो मंद गति से चलता है उस पद को हम बोलते हैं दर निर्धारक पद। दर निर्धारक पद। ये जो स्टेप है ये हमारी रेट डिसाइडेड डिसाइडिंग स्टेप होती है। तो रेट डिसाइडिंग स्टेप होती है, हमारी रेट को डिसाइड करती है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, अभिक्रिया की दर अभिकारक के सांद्रण, ये 2020 20 का क्वेश्चन ही ऑब्जेक्टिव आया हुआ है। The rate of a reaction is directly proportional to the concentration of reactant. तो यहाँ पर आएगा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, यहाँ पर आएगा अभिक्रिया की दर अभिकारक के सांद्रण के क्या होती है, समानुपाती होती है। तो यहाँ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल या समानुपाती इसका आंसर है। नेक्स्ट टाइप का जो क्वेश्चन है वो है answer in one word और सेंटेंस, और एक शब्द में उत्तर दीजिए। यहाँ पर पहला ही क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दहली ऊर्जा और सक्रियण ऊर्जा में क्या संबंध होता है? What is the relation between threshold energy and activation energy. अगर आपको पता हो तो थ्रेशोल्ड एनर्जी को हम डिनोट करते हैं ई टी एस से, दहली ऊर्जा को हम ई टी एस से, हम मूल अवस्था या ग्राउंड स्टेट की एनर्जी को ई जी से दर्शाते हैं, डिनोट करते हैं, और हमारे पास जो बची हुई एक्टिवेशन एनर्जी उसको ई ए से दर्शाते हैं। तो जो हमारी दहली ऊर्जा है वो मूल अवस्था, आद्य अवस्था, ग्राउंड स्टेट की एनर्जी और एक्टिवेशन एनर्जी के टोटल के इक्वल होती है। तो ये इनमें रिलेशन होता है, E T H is equal to E G plus E A. Next question की हम बात करते हैं। क्वेश्चन है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए दर स्थिरांक का व्यंजक ज्ञात कीजिए। तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए अगर आपको याद हो तो दर स्थिरांक K is equal to first order reaction के लिए जो एक्सप्रेशन है वो होता है K is equal to two point zero three zero two point three zero three by T log initial concentration divide by final concentration, और यहाँ पर आएगा बेस टेन। इसको कभी-कभी ऐसा भी रिप्रेजेंट किया जाता है K is equal to two point three zero three by T log concentration log A by A minus X, और यहाँ पर बेस टेन होता है। ये एक्सप्रेशन है फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्हेनियस समीकरण का समाकलित रूप लिखिए। तो आर्हेनियस समीकरण जो है वो एक्चुअल में होता है K is equal to A E to the power minus E A by R T. ये मोस्ट I am P question है, आर्हेनियस इक्वेशन ऑब्जेक्टिव का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसको अगर हम लॉग के फॉर्म में राइट करते हैं तो कुछ इस प्रकार से एक्सप्रेशन होगी। लॉग के फॉर्म में expression we can represent log K two by K one base ten is equal to two point three zero three by E A, और यहाँ पर आ जाता है T two minus T one divide by T one T two. तो ये है आर्हेनियस इक्वेशन का समाकलित रूप, integration form of Arrhenius equation. Next question हम राइट कर देते हैं।
शून्य कोटि की अभिक्रिया का एक उदाहरण लिखिए। तो आपको जीरो ऑर्डर रिएक्शन का एक एग्जाम्पल लिखना है। जीरो ऑर्डर रिएक्शन आपने पढ़ा होगा, H two plus C L two is equal to twice S C L. अगर ये रिएक्शन सनलाइट की प्रेजेंस में होती है तो बहुत फास्ट होती है और इसका जो रेट होता है वो इनके कंसंट्रेशन पर, हाइड्रोजन एंड क्लोरीन के कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं करता। तो this is the zero order reaction. Next है क्वांटम दक्षता क्या है, तो व्हाट इज क्वांटम एफिशिएंसी। तो क्वांटम एफिशिएंसी होता क्या है, क्या होता है जो अभी हमने इक्वेशन या रिएक्शन की बात करी जो लाइट के एब्जॉर्प्शन से कंप्लीट होती है, उसमें फोटान आते हैं। फोटान आप समझते हैं बंडल ऑफ लाइट होता है। तो वो जो फोटान है, एक फोटान आया किसी सब्सटेंट पर, एक फोटान एब्जॉर्ब हुआ, तो यहाँ पर मॉलिक्यूल जो है, कुछ मॉलिक्यूल क्या होंगे, एक्साइट होंगे। तो कितने एक्साइट हो रहे हैं मॉलिक्यूल, तो number of excited molecule divide by number of photon. Number of excited molecule divide by number of photon is called quantum दक्षता। हिंदी में हम बोले क्वांटम दक्षता जो होती है वो क्या होती है, कुल उत्तेजित अणुओं की संख्या बटे कुल फोटानों की संख्या। कुल उत्तेजित अणुओं की संख्या बटे कुल फोटानों की संख्या को क्या कहा जाता है, क्वांटम दक्षता कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स लेते हैं, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्ध आयु काल का व्यंजक। बेटा ये इस बार छपने वाला क्वेश्चन है, मोस्ट आईएमपी पॉइंट है। Write an expression to find the half life of a first order reaction. First order reaction के लिए अगर हम हाफ लाइफ की वैल्यू देखें तो T half is equal to होता है zero point six nine three divide by K. ये क्वेश्चन एग्जाम में छपने वाला है, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए टी हाफ की वैल्यू। क्वेश्चन है दहली एनर्जी मतलब थ्रेशोल्ड एनर्जी को आपको एक्सप्लेन करना है। तो थ्रेशोल्ड एनर्जी क्या होती है, हमारे जो रिएक्टेंट होते हैं उनके पास मिनिमम अमाउंट एनर्जी का होना चाहिए, रिक्वायर्ड होता है, जिससे वो रिएक्टेंट टू प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो सके। तो वो minimum amount of energy of reactant in which they convert into product. और for threshold energy we can write E T H. Threshold energy की यहाँ पर हमको डेफिनेशन राइट करना पड़ेगी। वन वर्ड बोला है लेकिन ये वन सेंटेंस है, तो यहाँ पर threshold energy minimum amount of energy होती है, इसकी एनर्जी रिएक्टेंट की, जिससे वो रिएक्टेंट टू प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो सके। तो रिएक्टेंट में प्रोडक्ट में, रिएक्टेंट टू प्रोडक्ट में कन्वर्जन के लिए जो minimum amount of energy required है that is called threshold energy, it is denoted by E T H. वह न्यूनतम ऊर्जा जिससे अभिकारक जो है वो उत्पाद में बदल सके, उस ऊर्जा को हम क्या बोलेंगे बेटा, दहली ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्हेनियस इक्वेशन, अभी मैंने बताया था, ये भी एक मोस्ट आईएमपी पॉइंट है। K is equal to A E to the power minus E A by R T. E A जो है वो है एक्टिवेशन एनर्जी।
नेक्स्ट मैच द कॉलम है, तो मैच द कॉलम देखते हैं हम। जो मैच द कॉलम है वो थोड़ा सा छोटा लग रहा है पर फिर भी दिख रहा है आपको, हम उसको थोड़ा सा लार्ज कर लेते हैं। फर्स्ट है फॉर जीरो ऑर्डर रिएक्शन, शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए क्या होगा, तो हमको इसमें से बेस्ट सिलेक्ट करना है। तो शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए जो रेट होता है वो K A to the power one पर डिपेंड करता है, तो ये हो जाएगा हमारा फर्स्ट का आंसर। तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन का जो होगा R rate is equal to K A to the power zero. Next है प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए दर नियम, rate law for first order reaction. First order rate के लिए हमको रेट लॉ इक्वेशन देखना है। और यहाँ से देखते हैं अभिकारक के सांद्रता के समानुपाती, तो अलग-अलग बहुत सारे ऑप्शन हैं। इसको हमको क्या करना है, इसको हमको किसी भी टाइप से मैच करना है और मैच करके हमको जो शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए तो हमने कहा कि ये होगा, तो मैं हटा देता हूँ। शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा फर्स्ट। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए दर नियम जो है अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता के समानुपाती होगा, proportional to the initial concentration of the reactant. तो यहाँ पर अरीनियस इक्वेशन, तो अरीनियस इक्वेशन ये हो जाएगा थर्ड नंबर का हमारा। फर्स्ट मैंने बताया आपको ये होगा, थर्ड ये बताया, ये जो हमारी दोनों के बीच एनर्जी का जो गैप है उस एनर्जी गैप को हम डिपेंड किससे शो करते हैं, एक्टिवेशन एनर्जी। तो फोर्थ हमारा हो जाएगा सक्रियण ऊर्जा। अभी बताया था मैंने higher energy and lower energy का जो डिफरेंस होता है वो सक्रियण ऊर्जा होती है। फिफ्थ नंबर पर है शून्य कोटि की अभिक्रिया का अर्धायु काल, तो जीरो को ऑर्डर जो, अ, रिएक्शन है उसका अर्धायु काल मतलब हाफ लाइफ जो है वो इनिशियल कंसंट्रेशन के क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो ये हमारा हो जाएगा फिफ्थ नंबर का। अगर हम इनमें देखें तो फर्स्ट हमारा हो गया, सेकंड हो गया, सेकंड बचा है, बाकी थर्ड और फोर्थ हो गया, फिफ्थ फोर्थ भी हो गया, फिफ्थ भी हो गया, फाइव भी, फिफ्थ हो गया, सॉरी। अब जो सेकंड है वो क्या है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए दर नियम, rate law for the first order reaction. तो वो रेट लॉ क्या होता है, rate is equal to K और ए टू दी पावर कितना आएगा, वन आएगा। जीरो के लिए जीरो आता है, ए के लिए वन आता है। वो नेक्स्ट स्लाइड में आपको दो पॉइंट मिलेंगे। फिर लिखा है कि दर समीकरण में उपस्थित minus D X by D D T क्या दर्शाता है, तो D x by D T ये बताता है कि रेट ऑफ रिएक्शन क्या होता है। रेट ऑफ रिएक्शन क्या होता है, टाइम के साथ जो कंसंट्रेशन में चेंज हो रहा है वो होता है रेट ऑफ रिएक्शन। तो इसका ये आंसर है अभिकारक की सांद्रता में समय के साथ होने वाली कमी, the decrease in the concentration of the reactant with time is called D X by D T और रेट ऑफ रिएक्शन।
और ये है कि दहली थ्रेशोल्ड एनर्जी क्या है, तो किसी अभिक्रिया के संपन्न होने के लिए आवश्यक ऊर्जा जो है उसको हम क्या बोलते हैं, दहली ऊर्जा। तो यहाँ पर सेवन का ये हो जाएगा। नेक्स्ट अब हम लेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जो कि बहुत ही आसान है। फर्स्ट क्वेश्चन है, मैक्सिमम जो रिएक्शन है उसके लिए टेम्परेचर कोएफिशिएंट ताप गुणांक का मान कितना होता है। तो ताप गुणांक का मान हमने देखा है दो से तीन के बीच होता है। It is between two and three. Next question, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए टी हाफ का मान क्या होता है? ये मैंने आपको बताया, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। T half is equal to zero point six nine three divide by K. For a first order reaction the value of T half is zero point six nine three divide by K. Next question है, एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया बत्तीस मिनट में सेवेंटी फाइव परसेंट पूर्ण होती है, तो बताइए पचास परसेंट पूर्ण होने में कितना लगेगा टाइम। एक फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, सेवेंटी फाइव परसेंट कंप्लीट होने में थर्टी टू मिनट का टाइम कंज्यूम करती है, तो time taken for complete in fifty, fifty percent. देखिए अगर हमारे पास एक सब्सटेंट है वो हंड्रेड परसेंट है, उसको फिफ्टी परसेंट अगर कंप्लीट होने की बात करें, फिफ्टी परसेंट रिमेनिंग की बात करें, तो टाइम लगता है टी हाफ। अभी जो फिफ्टी है इसको आगे फिफ्टी होने में या फिफ्टी कंप्लीट होने में फिर से जो टाइम लगेगा वो कितना होगा, टी हाफ। ये उसका कंसेप्ट है कि हमेशा जो भी वैल्यू है उसका हाफ होने में टी हाफ के इक्वल टाइम लगता है। तो हंड्रेड से फिफ्टी होने में टी हाफ लगेगा, फिफ्टी से ट्वेंटी फाइव होने में भी टी हाफ लगेगा। तो ट्वेंटी फाइव परसेंट यहाँ पर ये रिमेनिंग सब्सटेंट है, हंड्रेड लिया था तो हंड्रेड से ट्वेंटी फाइव रिमेनिंग है, इसका मतलब है कि सेवेंटी फाइव परसेंट रिएक्शन कंप्लीट हो गई है और सेवेंटी फाइव परसेंट कंप्लीट होने का जो टाइम है it is two T half, and two T half जो है वो किसके इक्वल है, थर्टी टू मिनट के। तो आप बताइए कि टी हाफ कितने इक्वल, किसके इक्वल होगा, तो टी हाफ इक्वल होगा सिक्सटीन मिनट के। बेटा सौ है, सौ से पचास होने में एक टी हाफ लगता है और पचास से पच्चीस होने में फिर एक टी हाफ लगता है, तो सौ से पच्चीस बचने में दो टी हाफ लग रहे हैं, पच्चीस बचने में इसका मतलब पिचहत्तर प्रतिशत अभिक्रिया पूर्ण हो गई है। तो अगर पिचहत्तर प्रतिशत अभिक्रिया पूर्ण हो गई है बत्तीस मिनट में, तो बताइए आपसे पूछा है कि दो टी हाफ लग जाएंगे, तो दो टी हाफ का मान बत्तीस दिया है तो एक टी हाफ का कितना हो जाएगा, सोलह मिनट। तो एक अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे पास इक्वेशन है C twelve H twenty two O eleven plus H two O. Sucrose जो है उसका हाइड्रोलिसिस हो रहा है, सुक्रोज का जल अपघटन हो रहा है जिससे ग्लूकोज और फ्रक्टोज मिलता है। इस रिएक्शन को देखकर लगता है कि इसका जो ऑर्डर है वन प्लस वन टू होना चाहिए, लेकिन ये सूडो ऑर्डर रिएक्शन है और सूडो ऑर्डर रिएक्शन है तो इसका जो ऑर्डर होगा वो क्या होगा, वन होगा, क्योंकि इसकी जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो वाटर के कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं करेगा। इसकी जो अभिक्रिया दर है वो जल के सांद्रता पर निर्भर नहीं करेगा। तो देखकर लग रहा है टू मॉलिक्यूल भाग ले रहे हैं, द्वितीय कोटि की अभिक्रिया होना चाहिए, लेकिन जल के कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं करेगा, केवल सुक्रोज के कंसंट्रेशन पर अभिक्रिया डिपेंड करती है, इसलिए ये प्रथम कोटि की अभिक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए विशिष्ट अभिक्रिया स्थिरांक निर्भर करता है। For a first order reaction the rate constant is depend on, तो रेट कांस्टेंट किस पर डिपेंड करता है? फर्स्ट है सांद्रता पर, कंसंट्रेशन पर, अभिकारक के कंसंट्रेशन पर, मतलब रिएक्टेंट के कंसंट्रेशन पर, प्रोडक्ट के कंसंट्रेशन पर, टेम्परेचर पर या टाइम पर। तो आपको बात कर रहे हैं कि के जो है वो के किस पर डिपेंड करता है, तो बेटा के केवल और केवल किस पर डिपेंड करता है? टेम्परेचर पर। It is depend only on temperature. तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए जो के होता है या किसी भी ऑर्डर रिएक्शन के लिए जो के है वो किस पर डिपेंड करेगा? ओनली टेम्परेचर पर। The specific reaction constant for a first order reaction depend on, on the concentration of reactant, on the concentration of product, on time, on heating. On heating मतलब टेम्परेचर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन ए है, ए तथा बी से सी बन रहा है, A plus B is equal to C, A and B reaction करके सी को <clears throat> सी प्रोडक्ट बनाते हैं। ए के लिए प्रथम कोटि की गति दीजिए और बी के लिए द्वितीय कोटि के लिए। For order first order kinetic is so in A and second for B. तो आपको बोला है कि बताइए रेट क्या होगा, तो हम रेट के लिए राइट करेंगे rate is equal to K. आपको बोला है ए के लिए प्रथम कोटि की फर्स्ट ऑर्डर है और बी के लिए द्वितीय कोटि की सेकंड ऑर्डर है, तो एक to the power concentration of A to the power one हो जाएगा and concentration of B to the power two हो जाएगा। तो rate of rate is equal to K A to the power one B to the power two. इसका राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम। रासायनिक अभिक्रिया की दर निर्भर करती है, तो रेट ऑफ रिएक्शन किस पर डिपेंड करता है? तो रेट ऑफ रिएक्शन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सक्रिय द्रव्यमान या कंसंट्रेशन पर डिपेंड करता है, एक्टिव मास पर डिपेंड करता है। कंसंट्रेशन याद रखेंगे, इसको सांद्रता बोलते हैं हम हिंदी में, और यहाँ पर हम लिख देते हैं एक्टिव मास को ही कंसंट्रेशन भी कहा जाता है। तो कंसंट्रेशन और एक्टिव मास पर डिपेंड करता है rate of reaction. Next question मैंने <clears throat> खाली छोड़ दिया है, अरीनियस इक्वेशन क्या है? तो अरीनियस इक्वेशन आपको याद होना चाहिए, मैं बड़े-बड़े अक्षरों में लिख देता हूँ, K is equal to A E to the power minus E A by R T. It is called Arrhenius equation. और आर्हेनियस इक्वेशन किसके बीच का रिलेशन है? It is between rate constant and temperature. It is a relation between rate constant and temperature. Next question, प्रथम कोटि की अभिक्रिया में वेग स्थिरांक की क्या इकाई है? प्रथम कोटि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए, तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए अभी मैंने बताया था आपको mole per litre to the power 1 minus N into second inverse. First order बोला है बेटा, यहाँ पर एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 1, 1 माइनस 1 टोटल क्या हो जाएगा? 0। और आप जानते हैं अगर किसी की पावर 0 है तो उसका मीनिंग 1 होता है। अगर 1 मीनिंग है तो हमको जो यूनिट मिलेगी फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए रेट कांस्टेंट की, वो क्या मिलेगी? Second inverse. तो अपने दिमाग में बिठा लीजिए, it is second inverse for first order. Next question, शून्य कोटि जीरो ऑर्डर के लिए रेट कांस्टेंट की यूनिट क्या होती है? तो जीरो ऑर्डर के लिए भी यही हम यहाँ पर फाइंड करते हैं, mole per litre to the power 1 minus N, और यहाँ आ जाएगा सेकंड इनवर्स। अब यहाँ जीरो है तो जीरो आ जाएगा, 1 माइनस जीरो कितना हो जाएगा? तो 1 माइनस जीरो कितना होगा? 1 होगा। तो mole per litre into second inverse. तो यहाँ पर हम यूनिट सिलेक्ट करते हैं mole per litre inverse second inverse, ये होगा हमारा right answer zero order reaction के लिए। शून्य कोटि की अभिक्रिया के दर स्थिरांक की इकाई क्या होगी? मोल प्रति लीटर गुणी सेकंड की घात ऋण एक। बेटा यहाँ 1 माइनस एन था, एन का मान 0 रखा तो ऐसा सेम रह जाएगा, तो मोल लीटर ऊपर जाएगा, सेकंड ऊपर जाएगा। क्वेश्चन नंबर 11 है, किसी अभिक्रिया का वेग स्थिरांक निम्न में से किस कारक की वृद्धि के साथ बढ़ता है? वेग स्थिरांक, जो वेग स्थिरांक है के की बात कर रहे हैं, और वो हमको पता है कि के केवल और केवल टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। The rate constant of a reaction increase with the increase which of the following factor. तो फॉलोइंग फैक्टर में क्या आएगा? टेम्परेचर। तो टेम्परेचर अगर इंक्रीज होता है तो रेट कांस्टेंट भी इंक्रीज हो जाता है। और हमने पढ़ा है कि 10 डिग्री सेंटीग्रेड अगर आप टेम्परेचर को राइज करते हैं तो जो के है वो 2 टू 3 टाइम्स इंक्रीज हो जाता है, और इसी को कहा जाता है टेम्परेचर कोएफिशिएंट, ताप गुणांक। नेक्स्ट, कारक जिस पर प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग स्थिरांक निर्भर नहीं करता है। Factor on which of the rate constant of first order reaction does not depend on. तो कौन सा ऐसा कारक है जिस पर वेग स्थिरांक डिपेंड नहीं करता, के डिपेंड नहीं करता? तो ये अभिकारक की सांद्रता, कंसंट्रेशन जो है उस पर के कभी डिपेंड नहीं करेगा। बाकी जो चीजें हैं, बाकी जो ऑप्शन है उन पर डिपेंड करता है। इसका मतलब है कि कंसंट्रेशन जो है उस पर हमारा रेट कांस्टेंट डिपेंड नहीं करता। नेक्स्ट क्वेश्चन है।
अणुओं के अभिक्रिया में भाग लेने वाले <clears throat> हेतु न्यूनतम आवश्यक ऊर्जा क्या कहलाती? The minimum required energy for the molecule to participate in the reaction is called. तो हमारे अणुओं के पास जो न्यूनतम ऊर्जा रिक्वायर्ड है उसको हम क्या बोलेंगे? तो न्यूनतम ऊर्जा जो चाहिए अणुओं के पास, उस ऊर्जा को एक्टिवेशन एनर्जी या सक्रियण ऊर्जा कहा जाता है। नेक्स्ट, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हालांकि ये आपने इलेवेंथ में बहुत बार पढ़ा है और मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन था इलेवेंथ का ये, जो हमारा लॉ ऑफ मास एक्शन था। ये जो लॉ ऑफ मास एक्शन द्रव्य अनुपाती का क्रिया का नियम है, ये किसने दिया, किसने प्रतिपादित किया, कौन प्रपोज करता है? तो हमारा आंसर होगा गुलबर्ग एंड वागे। तो गुलबर्ग और पीटर वागे ने इसको प्रतिपादित किया, इसको प्रपोज किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लास्ट क्वेश्चन है हमारा, अभिक्रिया दर का मात्रक, रेट ऑफ रिएक्शन। तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या होता है? Rate of reaction is equal to change in concentration divide by time. तो कंसंट्रेशन की यूनिट होती है मोल पर लीटर और टाइम की होती है सेकंड। तो यूनिट हो जाएगी मोल प्रति लीटर इंटू सेकंड। अभिक्रिया दर का मात्रक क्या होगा? तो अभिक्रिया दर बराबर अभिकारकों की सांद्रता में परिवर्तन बटे समय अंतर। तो सांद्रता का आ जाएगा मोल पर लीटर और समय का आ जाएगा सेकंड। तो यहाँ पर आ जाएगा मोल लीटर की घात माइनस वन और सेकंड की घात भी माइनस वन। हम <clears throat> यहाँ माइनस वन आएगा, मोल प्रति लीटर इंटू सेकंड। ये हमारा सही आंसर होगा, राइट आंसर होगा। तो थैंक यू। आज की हमारी class कैसी लगी? और भी आपको केमिस्ट्री या फिजिक्स में आपको कोई भी क्वेश्चन में डाउट है तो हमको कमेंट करके बताइए, हम उसका सॉल्यूशन लेकर आएंगे। और अभी हम ये जब हमारा पूरा सेशन हो जाएगा ऑब्जेक्टिव का, तो इसके बाद फिजिक्स और केमिस्ट्री के करीब 20-20 क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट है उसके वीडियो लाएंगे। एक एक वीडियो में एक ही क्वेश्चन रहेगा और वो आपके लिए जो एग्ज़ाम है 12th की उसमें बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि आप सभी लोगों को फ़ायदा हो सके। Thank you.